हेलो एवरीवन, नमस्ते, welcome to the GeoEcologist G S. और हम लोग एज यूजुअल डिस्कस कर रहे हैं अपने एनसीईआरटी सीरीज में fundamentals of physical geography class eleventh का unit number three, chapter number three, जो कि है interior of the earth के बारे में। तो सबसे पहला सवाल ये उठता है कि हमें interior of the earth जानने की जरूरत क्यों है, खास करके ज्योग्राफी में जब हम सरफेस से रिलेटेड चीजों को पढ़ते हैं तो इंटीरियर को जान के हमें क्या जरूरत पड़ेगी। तो इसका मतलब यह है कि इंटरनल स्ट्रक्चर या interior of the earth को जाने बगैर आप सरफेस के प्रोसेसेस को, फॉर्म्स को नहीं समझ सकते। इसके लिए interior of the earth का थोड़ा नॉलेज होना बहुत इंपॉर्टेंट है। तो ये चैप्टर इसी पे आधारित है कि interior of the earth को हम कैसे समझें, क्या क्या एविडेंसेस हैं, क्या क्या चीजें हैं उससे रिलेटेड। तो आप इस वीडियो को लास्ट तक देखिए और इस चीज को पूरे अच्छे से समझ लीजिए, क्योंकि इसमें जियोलॉजिकल बैकग्राउंड जो है वो थोड़ी सी आपकी स्ट्रांग हो जाएगी और इससे बेटर आप फिजिकल ज्योग्राफी को समझ पाएंगे, खास करके जो लैंडफॉर्म्स वाले सेक्शन आएंगे आगे उसको आप बहुत अच्छे से समझ पाएंगे। और अगर आपको हमारे पेड कोर्सेज के बारे में जानकारी चाहिए तो हमारे website the geoecologist dot com पे आप जा सकते हैं और वहां पे सारे paid courses, U P S C, U G C NET, M A entrance examination, C U E T, सबसे रिलेटेड कोर्सेज हमने बनाई हुई है। अगर आपको वो कोर्सेज लेनी है तो आप हमारे वेबसाइट के डिटेल्स को जरूर देखिए। अब आगे बढ़ने से पहले याद दिला दूं कि मैं हमेशा अपील करता हूं आप लोगों से कि हमारे वीडियोस को शेयर करिए ज्यादा से ज्यादा लोगों में, स्टूडेंट्स में, ताकि और भी लोगों को फायदा पहुंच सके। और हमारे चैनल को सब्सक्राइब जरूर करिए, इससे हमें बहुत मोटिवेशन मिलता है अगला वीडियो लेके आने के लिए। So let's now learn. तो जैसा आप देख सकते हैं इस unit number three, chapter number three का नाम है interior of the earth. तो सबसे पहला चीज कि अगर ये धरती का सरफेस है, सरफेस के ऊपर जो है वो क्या है, ज्योग्राफी है, और सरफेस के नीचे जो है वो जियोलॉजी है। ये चीज को हमेशा ध्यान रखें। तो अभी हम जो पढ़ने वाले हैं इस यूनिट में वो जियोलॉजिकल स्ट्रक्चर से रिलेटेड चीजें हैं, जियोलॉजिकल साइंसेस से रिलेटेड है, जो कि इन टर्न इफेक्ट करता है धरती के ऊपर के सरफेसेस को। तो इसीलिए इंटरनल स्ट्रक्चर को जानना बहुत इंपॉर्टेंट होता है। तो यहाँ पे क्वेश्चन से हमेशा, जैसा कि एनसीईआरटी शुरू करता है, उसने किया हुआ है कि क्या आप अर्थ को इमेजिन कर पाते हैं, उसके नेचर को, क्या वो सॉलिड बॉल की तरह है या हॉलो बॉल है, अंदर से कैसा स्ट्रक्चर है उसका, किस तरह से आप उसको देखते हैं। और जब आप देखते हैं कि हॉट मोल्टन लावा निकल के आता है, डस्ट और स्मोक निकल के आता है, मैग्मा आउटफ्लो, जैसे आप देखेंगे हवाई आइलैंड्स में किलुआ माउंट है वो अभी इरप्ट हो रहा है, जैसा कि न्यूज में आ रहा है इस समय पे जब हम ये वीडियो बना रहे हैं।
तो ऐसा होते हुए आप देखते हैं तो क्या समझ आता है धरती के नीचे कैसी चीजें हैं और किस तरह से फंक्शन करता है। ये सब जानने के लिए आपको इंटरनल स्ट्रक्चर को समझना पड़ेगा। तो सबसे पहले एक शब्द यूज किया गया है कॉन्फ़िगरेशन, बनावट, स्ट्रक्चरल कॉन्फ़िगरेशन कैसा है सरफेस ऑफ the earth का, ये समझना जरूरी है। तो कॉन्फ़िगरेशन सरफेस का अगर आपको जानना है फिजिकल ज्योग्राफी में, तो ऑब्वियसली ये प्रोडक्ट किस चीज का है, सारे प्रोसेसेस का जो कि इंटीरियर से आता है। इसीलिए इन प्रोसेसेस को हम एक्सोजेनिक और एंडोजेनिक प्रोसेस कहते हैं। तो एक्सो मतलब एक्सटर्नल सरफेस के ऊपर के प्रोसेसेस और एंडो का मतलब क्या होता है, जो प्रोसेसेस नीचे से इफेक्ट करे, धरती के नीचे के प्रोसेसेस को एंडोजेनेटिक प्रोसेसेस या एंडोजेनिक प्रोसेसेस कहते हैं। तो इन सब का प्रॉपर अंडरस्टैंडिंग जो है वो बहुत जरूरी है। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं जैसा लिखा है कि human life is largely influenced by physiography of the region. मतलब हम जो भी चीज करते हैं उसमें फिजिकल ज्योग्राफी का बहुत बड़ा रोल है। हमारा रिसोर्सेज से लेके हमारा स्ट्रक्चर सब इसी पे आधारित है। तो फिजियोग्राफी क्योंकि अंदर से कंट्रोल्ड होता है, इसीलिए अंदर को जानना जरूरी है, इसीलिए इंटरनल स्ट्रक्चर को जानना जरूरी है, right. Therefore it is necessary that one gets acquainted with the forces that influence landscape development. बिना अंदर के प्रोसेसेस को जाने, एंडोजेनिक प्रोसेसेस को जाने, हम ऊपर के सरफेसेस का एक्सप्लेनेशन नहीं दे पाएंगे, समझदारी नहीं बिल्ड कर पाएंगे। तो अगर एक क्वेश्चन हो to understand why the earth shakes, earthquake क्यों आता है, सुनामी क्यों आता है, इन सब सवालों का जवाब आप नहीं दे पाएंगे अगर आप इंटरनल स्ट्रक्चर को नहीं जानते हैं। तो पिछले चैप्टर में देखेंगे हमने अर्थ को कैसे बनता है, कैसे मिनरल्स जो है हेवियर मिनरल्स नीचे सेटल हुए, सरफेस क्रिएट हुआ, ये सारी बातें हमने पढ़ा। क्रस्ट मेंटल कोर का डिविजन हमने सीखा, राइट, कि ऐसा है। तो अभी हम इस चैप्टर में यही चीज देखने वाले हैं कि हमें कैसे पता लगता है कि धरती के नीचे की चीजें कैसी। तो इसीलिए पहला चीज है सोर्सेज को पहचानिए कि सोर्स ऑफ इंफॉर्मेशन हमारा क्या है अंदर के बारे में। क्या हम फिजिकली जाते हैं अंदर फिर पता करते हैं? तो ये तो असंभव है, हम नहीं जाते। तो कैसे पता लगता है कि अर्थ का रेडियस जो है वो सिक्स थ्री सेवन जीरो या बहुत जगह आप देखेंगे six three seven one actually लिखा हुआ होगा। तो अगर ये धरती ऐसे है और इसका सेंटर से ये जो एरिया है आप देख रहे हैं, ये रेडियस है सिक्स थ्री सेवन वन ये है, तो आप क्या धरती के नीचे इतने किलोमीटर तक आप जा सकते हैं six three seven one kilometre तक, ताकि आपको सब पता चले? तो नहीं। तो of course no one can reach the centre of the earth and make observations and collect samples. तो फिर क्या तरीका है इसका? तो हम जो भी अवेलेबल इंफॉर्मेशन है वो अलग अलग सोर्सेस से, डायरेक्ट और इनडायरेक्ट सोर्सेस से, ऑब्जर्वेशन से, मटीरियल से एनालाइज करते हैं। इसीलिए आप देखेंगे दो इंपॉर्टेंट सोर्सेज है। कुछ सोर्सेज क्या है, डायरेक्ट सोर्सेज है इंफॉर्मेशन के लिए। क्या है तो आप देखेंगे क्या इजीली अवेलेबल है, solid earth material, rocks available है आपके पास माइनिंग एरिया से। जैसे फॉर एग्जांपल गोल्ड माइंस साउथ अफ्रीका में बहुत डीप माइंस हैं, अगर आप देखेंगे तीन से चार किलोमीटर डीप है। तो अगर आप यहां जाएंगे, यहाँ के पत्थर को उठाएंगे तो डेफिनेटली कुछ आइडिया लगेगा आपको। फिर इसके बियॉन्ड अगर आप जाएंगे तो बहुत गर्मी है, तो वहां पे पॉसिबल नहीं है ड्रिल करना। लेकिन माइनिंग जो प्रोजेक्ट्स होते हैं वहां से आपको जो भी पत्थर मिलते हैं वो उसी का रिजल्टेंट है जो धरती के नीचे की प्रोसेस है। तो आप थोड़ा आइडिया लगा सकते हैं, समझदारी बना सकते हैं, राइट। तो साइंटिस्ट क्या करते हैं, बहुत डीप एक्सप्लोरेशन वाले प्रोजेक्ट्स भी करते हैं, जैसे डीप ओशन ड्रिलिंग प्रोजेक्ट है, याद रहेगा deep ocean drilling project, so D O D P. और यहां पे आप देखेंगे इंटीग्रेटेड ओशन ड्रिलिंग प्रोजेक्ट। ये जो प्रोजेक्ट्स है ये बहुत डीप ड्रिलिंग प्रोजेक्ट्स, माइंस जो है वो क्रिएट किए जाते हैं, होल्स क्रिएट किया जाता है, जैसे डीपेस्ट ड्रिल होल कोला में है आर्कटिक में, राइट। और यहाँ पे आप बारह किलोमीटर तक जा चुके हैं, लेकिन फिर भी अगर देखेंगे सिक्स थ्री सेवन वन में से हमने सिर्फ बारह किलोमीटर कवर किया है, ये तो बहुत इनसिग्निफिकेंट नजर आता है। तो इसीलिए डायरेक्ट सोर्सेस का अपना लिमिटेशंस है। तो फिर बाकी चीजें क्या है डायरेक्ट? अब वोल्केनिक इरप्शन का हमको बहुत सहारा मिलता है, क्योंकि वोल्केनिक इरप्शन में जो मैग्मा निकल के आता है, जो लावा फ्लो होता है, वो धरती के बहुत डीप से होता है। तो आपको समझ आएगा उसको पढ़ के कि धरती के नीचे की कंडीशन कैसी है। इसीलिए ये बहुत important direct source of information है और इसका लैबोरेटरी में एनालिसिस करते हैं। अब अर्थक्वेक्स जैसी चीजें भी हैं जो कि वेव के फॉर्म में है। तो अब देखेंगे आप कि इनडायरेक्ट सोर्सेज में हम क्या चीजों को पढ़ते हैं। तो इसमें आप देखेंगे जो आपको डायरेक्टली अवेलेबल नहीं है, तो इनडायरेक्ट सोर्सेज में आप देखेंगे यहाँ पे लिखा हुआ है क्या, gravitation, magnetic field, seismic activity, right. ये जो दो तीन चीजें हैं इसको हम रीड करके, इसकी एनालिसिस करके हम क्या करते हैं, ये अंदाजा लगाते हैं मैक्सिमम चांसेस तक, मैक्सिमम प्रोबेबिलिटी तक कि क्या सच है, राइट। एग्जैक्ट सच फिर भी हमें नहीं पता, अभी इस पे और रिसर्च चल रहा है, लेकिन मैक्सिमम लाइकलीहुड की बात हम करते हैं कि क्या होगा अंदाजन। तो इसमें सेस्मिक एक्टिविटी का रोल बहुत है। तो यहां दिया है gravitation force G is not same at different latitudes on surface, it is greater near poles and lesser near equator. Poles पे ग्रेविटी का इंपैक्ट ज्यादा है और आप देखेंगे इक्वेटर पे सबसे कम है। This is because of the distance from the centre at equator being greater than that of the poles. मतलब अर्थ जो ऑबलेट स्फेरॉइड है, यानी पोल्स पे फ्लैट है और यहाँ पे इक्वेटर पे बल्ज्ड आउट है, तो ये जो रेडियस है और ये जो रेडियस है दोनों में फर्क है और इसकी वजह से ग्रेविटी में फर्क होता है। ये चीज यहां लिखा है। तो gravity values also differ according to the mass of the material. याद होगा अगर आपने पढ़ा है G M one M two by R square, gravitational constant, mass of one object, mass of other object and distance between them. ये बेसिक फिजिक्स है। तो इन सब में मास और डिस्टेंस का बहुत रोल होता है, इसीलिए आप देखेंगे वैल्यूज बदलती हैं।
तो reading of gravity at different places influenced by many other factors, right. तो ग्रेविटेशनल एनोमली कहते हैं इसको। मतलब जनरली अगर ग्रेविटेशन एक जैसा हो तो एनोमली नहीं होगा, लेकिन कुछ एक्सेप्शनल केसेस हैं जहां पे एनोमलस केसेस दिखते हैं। तो एनोमलस केसेस को स्टडी करके आपको अंदर की स्ट्रक्चर, मटेरियल के बारे में आइडिया लगता है। इसको मैग्नेटिक सर्वेज के दौरान भी हम पढ़ते हैं कि क्या सिचुएशन है, कैसा मैग्नेटिज्म है धरती के नीचे, राइट। और फर्दर जो सबसे इंपॉर्टेंट सोर्स आज के डेट में माना जाता है वो है अर्थक्वेक से रिलीज होने वाली सेस्मिक वेव्स या सेस्मिक एक्टिविटीज, राइट। तो आप देखेंगे स्टडी ऑफ सेस्मिक वेव्स बहुत अच्छा पिक्चर प्रोवाइड करता है लेयर्ड स्ट्रक्चर को, यानी धरती में अलग अलग लेयर्स बने हुए हैं, आप इस लेयर वाइज इसको देख सकते हैं, राइट। तो ये जो है बहुत इंपॉर्टेंट है। अब सबसे इंपॉर्टेंट चीज यहाँ पे क्या है इसी के साथ कि अर्थ शेक क्यों करता है, राइट, अर्थक्वेक क्यों होता है? तो ये होता है because of emanation या रिलीज ऑफ एनर्जी की वजह से। और इसको जहां से रिलीज होता है उस एरिया को आप देखते हैं फॉल्ट या फॉल्ट लाइन बोलते हैं। डिटेल में हम आगे के चैप्टर्स में डेफिनेटली पढ़ेंगे कि फोल्ड क्या होता है, फॉल्ट क्या होता है। तो इसमें आप देखेंगे कि क्रस्टल रॉक्स में जब ब्रेक होता है और एक इधर मूव कर रहा है एक इधर, तो इस बीच में जो गैप क्रिएट होता है ये फॉल्ट लाइन है और यहां से वो एनर्जी बाहर आता है। तो अक्सर आप देखेंगे कि जब भी अर्थक्वेक आता है तो बोलते हैं कौन से फॉल्ट, कौन सा मैप करो फॉल्ट। अभी टर्की में आया तो वहां पे कौन सा एनाटोलिया फॉल्ट है, आप अगर देखेंगे मैप पे, राइट। तो ये सब बातों को हम पढ़ते हैं और समझते हैं कि क्या सिचुएशन है। तो अगर आप देखेंगे कि जहां से नीचे से एनर्जी रिलीज होती है और जहां हिट करती है, तो जहां से एनर्जी रिलीज होती है उसको हम क्या बोलते हैं, फोकस कहते हैं, सेस्मिक फोकस, या इसको दूसरा नाम दिया गया है हाइपोसेंटर। लिखा हुआ है यहाँ पे हाइपोसेंटर। हाइपो मतलब नीचे, हाइपर मतलब ऊपर, और ऊपर जो ये पॉइंट पे जहां टच करता है उसको हम एपी सेंटर कहते हैं। एपी मींस सरफेस के ऊपर, एपिडर्मिस, राइट। तो एपी मींस एपेक्स, ऊपर। तो ये दो वर्ड है, एपी सेंटर और हाइपोसेंटर, जिसको फोकस भी कहते हैं, ध्यान रहे। इन सब बातों का स्ट्रक्चरली हम एनालाइज करते हैं, पढ़ते हैं। अब अर्थक्वेक वेव्स जो निकल के आती है तो आप देखेंगे कि धरती के नीचे से आती है, तो ये बहुत सारा इंफॉर्मेशन लेके आती है और ये इंफॉर्मेशन हम डिकोड करते हैं अपने जियोफिजिकल लैब्स में। तो अगर इंडिया में आप जियोफिजिकल लैब देखेंगे तो N G R I, National Geophysical Research Institute है हैदराबाद में, आप देख सकते हैं उनके वेबसाइट और उनके काम को, कैसे वो काम करते हैं, सिस्मोग्राफिक रिकॉर्ड्स रखते हैं और कहाँ पे धरती पे कैसा सरफेस है, किस तरीके से स्ट्रक्चर है, दो सौ किलोमीटर डीप सरफेस में कैसा है। तो सिस्मोग्राफ के थ्रू हम इसको रिकॉर्ड करते हैं, एनालाइज करते हैं और अर्थक्वेक वेव्स को लार्जली दो कैटेगरी में बांट के पढ़ते हैं, जैसे body waves and surface wave. तो बॉडी वेव क्या है? Body wave generate due to the release of energy at the focus and move in all directions travelling through the body. मतलब यहाँ फोकस से ही एनर्जी रिलीज हुआ, सारे डायरेक्शन में मूव करता है वो, राइट। तो ये है। और इसी से रिलेटेड आप देखेंगे कि सरफेस वेव क्या है, तो सरफेस वेव है जो सिर्फ सरफेस के ऊपर आप देखेंगे यहाँ पे मूव करते हुए।
राइट। तो body waves interact with the surface rocks and generate new set of waves. माने यहां से निकला वेव, बॉडी वेव, और यहां टकराया और फिर दूसरे वेव्स जनरेट किए, ये है सरफेस वेव्स, राइट। तो इसको पढ़ते हैं। ये डायग्राम आपको बताएगा कि पी वेव, एस वेव और you know ये जो एल वेव है, इस तरीके से इसको डिवाइड करके हम लोग पढ़ते हैं, राइट। तो प्राइमरी और सेकेंडरी वेव भी इसको बोलते हैं, पी और एस वेव को। पी वेव जो होता है वो सबसे पहला वेव होता है और वो सबसे फास्ट भी होता है, राइट। इसको प्राइमरी वेव्स कहते हैं और ये बहुत तेजी से ऑलमोस्ट साउंड वेव्स की तरह ट्रैवल करता है और हर मीडियम से, गैस, लिक्विड, सॉलिड, सबसे ये निकल जाता है। अलग अलग मीडियम हो तो भी ये ट्रैवल कर लेता है, राइट। तो ये चीज है इंपॉर्टेंट। जबकि सेकेंडरी वेव, नाम ही है सेकेंडरी, यानी ये आप देखेंगे कि ये ट्रैवल करता है सॉलिड मटेरियल से ही। अगर रास्ते में इसको कोई लिक्विड मिला या कोई और मीडियम मिला तो ये वहां ट्रैवल नहीं करेगा, ये चेंज कर लेगा अपना रास्ता, उससे ये ट्रैवल नहीं कर सकता। इससे पता लगता है कि धरती के नीचे सॉलिड सरफेस है, मोल्टन सरफेस है, लिक्विड सरफेस है, कैसा सरफेस है इन वेव्स को। तो ये चीज बहुत इंपॉर्टेंट है। अब सरफेस पे जब ये वेव आता है तब शुरू होता है जिसको आप देखते हैं सिस्मिक वेव से डिस्ट्रक्शन, राइट। तो यहां पे आप देखेंगे कि displacement of rocks, collapse of structure, ये सरफेस वेव जो होता है उससे रिलेटेड चीजें हैं। तो प्रोपगेशन ऑफ अर्थक्वेक वेव जो है उसको समझना जरूरी है कि पी वेव जो है वो वाइब्रेट करता है parallel to the direction of wave, right. तो पी वेव अगर ऐसे चल रहा है तो अपने ही डायरेक्शन में वाइब्रेट करेगा, राइट। ये इंपॉर्टेंट है और ये एक्सर्ट करता है प्रेशर पे, प्रेशर मटेरियल पे in the direction of its propagation, right. तो ये डेंसिटी डिफरेंसेस जो हो मटेरियल के अंदर, stretching squeezing of the material से पता लग जाता है। लेकिन बाकी के जो है वो perpendicular to the direction travel करते हैं, मतलब अगर वेव ऐसे चल रहा है तो इनका असर इधर और इधर भी होता है। तो यहाँ पे वाइब्रेशन जो है वो परपेंडिकुलर है, इसीलिए ये देखेंगे कि ये वर्टिकल प्लेन में आप अगर इसको देखें तो ये इस तरह से भी मूव करता है। इससे क्या होता है, बहुत सारे क्रेस्ट एंड ट्रफ क्रिएट हो जाते हैं। वेव तो ऐसे चल रहा है लेकिन ये और ये इसका डायरेक्शन हो रहा है। तो ये आप देखेंगे बेसिक फिजिक्स है इसके पीछे। अब यहाँ पे एक चीज का कॉन्सेप्ट और आता है, शैडो जोन का कॉन्सेप्ट आता है। शैडो जोन क्या है? ऐसा एरिया जहां पे ये वेव नहीं पहुंचता, उसका शैडो क्रिएट हो जाता है। इसको आप डायग्राम के थ्रू अगर चाहें तो ज्यादा अच्छे से देख पाएंगे, जो कि डायग्राम यहाँ पे दिया गया है। यानी अगर वेव है और इस बीच में ये वेव नहीं आया, यानी वेव यहां से निकला, अंदर गया इसमें कोर में और दूसरे साइड से यहां, तो बीच में ये क्या हो गया, शैडो जोन क्रिएट हो गया। क्यों हुआ? क्योंकि मीडियम्स अलग अलग है और आपने एक फेनोमेना पढ़ा होगा रिफ्रैक्शन, रेयरर और डेंसर मीडियम से जब चीजें बदलती है अपने डायरेक्शन बदल लेती है। तो ये आप शैडो जोन देख सकते हैं। ऐसे ही एस वेव का शैडो जोन देखिए, ये पूरा ही चेंज हो गया यहां से कोर से इधर, यहां अवेलेबल ही नहीं है, मतलब एक सौ पांच डिग्री इधर, एक सौ पांच डिग्री इधर अवेलेबल नहीं है। क्यों? क्योंकि ये चांसेस है कि ये जो कोर का जो आउटर बाउंड्री है, ये वाला जो पोर्शन है, ये शायद लिक्विड है, इसीलिए हम कई बार लोग मानते हैं कि आउटर कोर लिक्विड होगा, इसीलिए एस वेव इसमें ट्रैवल नहीं करता है, उसका शैडो जोन क्रिएट हो जाता है। तो शैडो जोन का जो है कॉन्सेप्ट इसलिए बहुत इंपॉर्टेंट है। अब यहाँ पे देखिए टाइप्स ऑफ अर्थक्वेक दिया गया है, ठीक है। तो टाइप ऑफ अर्थक्वेक में देखेंगे सबसे कॉमन क्या है, टेक्टोनिक अर्थक्वेक, यानी अलग अलग टेक्टोनिक प्लेट के मूवमेंट की वजह से जो अर्थक्वेक होता है along a fault line, fault plane, उसको टेक्टोनिक बोलते हैं। दूसरा एक बहुत कॉमन अर्थक्वेक क्या है, वोल्केनिक अर्थक्वेक, राइट। वोल्केनिज्म, जब वोल्केनो फटता है तो उसके आसपास की धरती हिलती है, राइट। वोल्केनिक अर्थक्वेक बहुत इंपॉर्टेंट है। और अगर आपने एक मूवी देखी होगी पॉम्पेई, अगर आपने पॉम्पेई की हिस्ट्री को जाना है कि कैसे ये पूरा सिटी बरीड हो गया, राइट, माउंट वेसुवियस इरप्ट होता है तो तो ये आप देख सकते हैं, इसमें आपको आइडिया लगेगा कि पॉम्पेई में क्या हुआ था। वोल्केनिक अर्थक्वेक जब होता है तो पहले से आपको धरती इंडिकेशंस देने लगती है कि कुछ दिन बाद वोल्केनिक इरप्शन होने वाला है, राइट। फ्रीक्वेंटली अर्थक्वेक्स आते हैं, इसको अर्थक्वेक स्वॉर्म भी कहते हैं। एक वर्ड सीख लीजिए, अर्थक्वेक क्या होता है, स्वॉर्म। नंबर ऑफ अर्थक्वेक्स आते हैं वोल्केनिक इरप्शन के एक्चुअली होने से पहले कुछ दिनों तक, ताकि आपको पता लग जाए, एक तरह से वार्निंग साइन होता है, राइट। और एक और आप देख सकते हैं यहाँ पे लिखा है क्या, कौन सा earthquake, in areas due to mining activity underground. तो क्या होता है, आप माइनिंग एक्टिविटी में अगर माइन कोलैप्स कर जाए तो वहां पे ट्रेमर ट्रेमर आ सकता है, कोलैप्स अर्थक्वेक कहते हैं इसको। इसके अलावा अगर केमिकल और न्यूक्लियर एक्सप्लोजन होता है तो उसको एक्सप्लोजन अर्थक्वेक कहते हैं। और पांचवा और आखिरी कैटेगरी क्या है, रिजर्वॉयर इंड्यूस्ड अर्थक्वेक। आपने देखा होगा कि डैम जब क्रिएट करता है तो यहाँ पे बहुत सारा मिट्टी और पानी जमा रहता है, राइट। इससे क्या होता है, ये प्रेशर एक्सर्ट करता है नीचे और यहाँ का सरफेस चांसेस है कि मूव करेगा प्रेशर में और ये बैलेंस बिगड़ेगा तो यहां से एनर्जी एमिट होगा। इसको रिजर्वॉयर इंड्यूस्ड अर्थक्वेक कहते हैं। डैम साइट्स खास करके इंडिया में अगर आप देखेंगे बहुत फेमस हिस्ट्री है कोयना डैम अर्थक्वेक, महाराष्ट्र में नाइनटीन सिक्सटी सिक्स का इसका हिस्ट्री है, आप अगर चाहें तो चेक कर सकते हैं, उसमें ये आया था। तो मेजरिंग कैसे करते हैं हम लोग अर्थक्वेक को, क्या स्केल है हमारा मेजरमेंट करने का? तो सबसे कॉमन स्केल क्या है, Richter scale, right. Nineteen thirty five में रिक्टर स्केल को इस्तेमाल करना हमने शुरू किया था, राइट। और एक और स्केल है जिसको आप देखेंगे मर्केली स्केल। तो रिक्टर स्केल तो जीरो टू टेन पे चलता है, Mercalli scale one to twelve पे चलता है। तो मर्केली स्केल में जनरली हम क्या देखते हैं, जो इटालियन सिस्मोलॉजिस्ट है मर्केली, उन्होंने क्या किया, इंटेंसिटी स्केल को बनाया इस तरीके से जिसमें विजिबल डैमेज आपको पता लगे, मतलब अर्थक्वेक आने के बाद डैमेज कितना हुआ। अगर ये स्केलिंग करनी है तो मर्केली स्केल यूज करेंगे, लेकिन अर्थक्वेक कितना ताकतवर था तो रिक्टर स्केल यूज करते हैं, राइट। ये चीजों को थोड़ा ध्यान रख सकते हैं। अब ये बहुत बेसिक यहाँ दिया है, इफेक्ट्स ऑफ अर्थक्वेक क्या होता है।
तो अर्थक्वेक होने से क्या क्या चीजें होती हैं आप देख सकते हैं, ground shaking, different ground settlement, land and mud slides. अच्छा, मड स्लाइड जो वर्ड लिखा है ये आप चेक करिए, mud slide is a wrong word. Mud हमेशा क्या होगा, फ्लो कैटेगरी में आता है। ये थोड़ा एक प्रिंसिपल मिस्टेक मुझे एनसीईआरटी में दिखता है कि मड स्लाइड नहीं होता, ठीक है, लैंड स्लाइड होता है, डेब्री स्लाइड होता है, राइट, लेकिन मड फ्लोज होता है। तो इसको करेक्ट जरूर कर लीजिएगा। अच्छा, इससे ये समझ आता है कि जब भी कोई चीज पढ़िए तो आंख बंद करके भरोसा मत कर लीजिए, थोड़ा और रिसर्च करिए, बियॉन्ड भी जाने की कोशिश थोड़ा सा कर सकते हैं अगर समय हो आपके पास, ताकि इस तरह की प्रिंसिपल मिस्टेक्स आपके साथ रह ना जाए life long. Mud flows very important. ऐसे ही आप देखिए ground lurching, avalanches, displacement, flood from dam, levee failures, fire, structural collapse, falling object, tsunami, ये सारे के सारे अर्थक्वेक से रिलेटेड फिनोमेना है, आप देख सकते हैं, राइट। तो ये सुनामीज तो बहुत कॉमनली अब लोग जानते हैं, और यहाँ पे क्या किया है एनसीईआरटी ने, आपको बहुत सारे केस स्टडीज और डायग्राम्स दे दिया है। खास करके जो ये सुमात्रा वाला जो अर्थक्वेक आया, इंडियन ओशन सुनामी जो आया, ये बहुत फेमस हुआ, इससे बहुत ज्यादा तबाही मची। तो इसके बाद से सुनामी पे बहुत सारी स्टडीज भी होनी शुरू हो गई है, रिसर्च भी होना शुरू हो गया है, राइट right. तो ये सब चीजें जो है ये बहुत इंपॉर्टेंट है। अब यहाँ पे दिया है damaged Aman Setu at L O C in Uri due to earthquake, ये एग्जाम्पल आपको दिया गया है यहाँ पे, आप देख सकते हैं, राइट। तो अब यहाँ पे आता है structure of the earth की बात, कि अगर आप अर्थक्वेक और सिस्मिसिटी को पढ़ चुके हैं, सिस्मिक वेव्स का नेचर कैरेक्टरिस्टिक जानते हैं, अर्थक्वेक का इफेक्ट जानते हैं, तो अब आप धरती के अंदर की चीजों को बता सकते हैं। तो क्रस्ट मेंटल कोर तो एक बेसिक डिवीजन है, आप जानेंगे, राइट। तो क्रस्ट को सबसे पहले देखिए कि आउटर मोस्ट पार्ट जो है वो solid part of the earth है, राइट, और it is brittle in nature, टूट सकता है, टूटता फूटता है। और क्या लिखा है, ओशनिक क्रस्ट is thinner, मतलब ओशंस जिस क्रस्ट के ऊपर बैठा है वो थिन है, कॉन्टिनेंट मोटा है। तो ओशनिक क्रस्ट जो है वो कहीं कहीं पे फाइव किलोमीटर का भी है और कहीं कहीं तक क्या करता है आप देखेंगे थर्टी किलोमीटर तक भी जाता है, जबकि कॉन्टिनेंटल क्रस्ट जो है वो सत्तर किलोमीटर तक भी जाता है रफली। तो टोटल मिला के आप समझिए कि आउटर और इनर क्रस्ट मिला के अगर आप देखेंगे तो हंड्रेड किलोमीटर तक का एक एवरेज ले सकते हैं कि टोटल लिथोस्फीयर कितना है, सौ किलोमीटर, जिसमें पांच से तीस रफली क्या है ओशनिक, और बाकी सत्तर जो है लगभग कॉन्टिनेंटल क्रस्ट आता है, वो कि थिक होता है। जैसे माउंटेन सिस्टम्स उस पे है, हिमालयन रीजन में आप जाएंगे तो सत्तर किलोमीटर थिक मिलेगा, राइट। अब मेंटल को देखिए तो मेंटल जो है सबसे बड़ा लेयर है बीच में है, और आप देखेंगे ट्वेंटी नाइन हंड्रेड किलोमीटर तक डेप्थ है इसका, राइट। और एक शब्द यूज किया गया है डिसकंटिन्यूटी, मोहो डिसकंटिन्यूटी, यानी क्रस्ट और मेंटल के बीच में क्या होता है, डेंसिटी बदल जाती है। तो दो लेयर के बीच में जब डेंसिटी बदलेगी तो डिसकंटिन्यूटी हो जाएगा, इसको क्या बोलते हैं, मोहो डिसकंटिन्यूटी, राइट। और अपर मेंटल जो है, ऊपर वाला पोर्शन जो है मेंटल का, वो क्या है, दस परसेंट मोल्टेन है, नब्बे परसेंट सॉलिड है। तो इसको एस्थीनोस्फीयर भी कहते हैं। मतलब लगभग लगभग सौ किलोमीटर से ढाई सौ किलोमीटर और कई एरिया में तो अप टू चार सौ किलोमीटर तक ये जो एरिया है ये वीक जोन है। एस्थीन्स का मतलब वीक होता है, ग्रीक वर्ड है एस्थीन्स, राइट। तो ये जो लेयरिंग दिया गया है इसको आप जरूर प्रैक्टिस कर लीजिए। ये एस्थीनोस्फीयर जो है ये वीक जोन है, अपर मेंटल का पोर्शन है, राइट। और मेंटल उनतीस सौ किलोमीटर तक है, उसके बाद आउटर कोर है जो लिक्विड है, और उसके बाद फिर सॉलिड कोर की बात है, राइट। अब यहां देखिए सिक्स थ्री सेवन एट दिया हुआ है, वहां पे सिक्स थ्री सेवन जीरो या सेवन वन लिखा हुआ था। अब ये डिफरेंस क्यों है? क्योंकि पोलर रेडियस और इक्वेटोरियल रेडियस में फर्क होता है, राइट। तो इसीलिए हम एवरेज जो लेते हैं वो सिक्स थ्री सेवन वन लेते हैं। तो आप सिक्स थ्री सेवन वन को याद करके चलिए, ये ध्यान रहे, राइट। अब आते हैं कि अब यहाँ पे कोर में किस तरह से स्ट्रक्चर है। तो ट्वेंटी नाइन हंड्रेड से लेके आप देखेंगे जो निकल और आयरन वाला लेयर है वो पूरा पूरा कोर है। और शुरू शुरू में नाइनटीन हंड्रेड सिक्स तक तो हमें सिर्फ पता था कि एक ही कोर होता है, जो कि स्कॉलर थे ओल्धम, राइट। और ओल्धम ने जियोलॉजिकल सर्वे ऑफ इंडिया के साथ बहुत काम किया, इन्होंने बताया कि एक ही कोर है। लेकिन ऐसे ही नाइनटीन ट्वेंटी नाइन आते आते तक आउटर और इनर कोर में, ठीक है, डिफरेंस पता लग गया, जो कि लीमैन नाम के एक साइंटिस्ट ने बताया, इसीलिए इसको लीमैन डिसकंटिन्यूटी भी कहते हैं, राइट। तो नाइनटीन ट्वेंटी नाइन से लेके अब तक, यानी अभी सौ साल नहीं हुए हैं इस बात को कि आउटर और इनर कोर अलग अलग है, ये पता किए। तो इसका मतलब क्या हुआ, ये बहुत रीसेंट साइंस है, विद इन हंड्रेड ईयर्स ही हम ये सारी डिस्कवरी कर चुके हैं, पता चला है हमें ये सारी बातें, उससे पहले तो इतना डिटेल हमें पता भी नहीं था, राइट। तो ये सब देख सकते हैं। अब वोल्केनिक लैंडफॉर्म्स की बात यहाँ पे आप देखेंगे तो की गई है कि वोल्केनो से जो लावा निकल के आता है और अभी जो प्रेजेंट में एक्टिव है उसको एक्टिव वोल्केनो कहते हैं। तो आप देखिए कैसे कैसे वोल्केनिज्म हुआ है, मैग्मा निकल के आता है। तो एक वोल्केनो है जिसका शेप होता है शील्ड जैसा। आपने अगर मूवी देखी होगी जिसमें राजा महाराजा लड़ाई करते हैं तो हाथ में क्या पकड़ते हैं, शील्ड पकड़ते हैं, राइट। तो शील्ड जैसा वोल्केनो अगर दिख जाए आपको, this is called shield volcano, right, shape के हिसाब से। ऐसे ही सिंडर कोन, थोड़ा सा जो कोनिकल हो और ये सिंडर यानी लूज ग्रेनी मटेरियल, इसको बोलते हैं cinder cone volcano, conical shape में आता है, राइट। ऐसे ही कॉम्पोजिट वोल्केनो है, वर्ड ही है कॉम्पोजिट, यानी अलग अलग लेयर को मिला के ये क्या हुआ है, कॉम्पोज हुआ है, यानी इसमें आप देखेंगे मल्टी लेयरिंग स्ट्रक्चर है लावा फ्लोज का। सबसे अच्छा एग्जाम्पल आप देख सकते हैं माउंट फ्यूजियामा, जापान में है, बहुत अच्छा एग्जाम्पल है ये, किस चीज का, कॉम्पोजिट वोल्केनो का। और कैल्डेरा जो सबसे बड़ा ओपनिंग जिसका माउथ होता है वोल्केनो का, राइट, इसको कैल्डेराज कहते हैं, राइट। और मून के ऊपर भी, मार्स के ऊपर भी बहुत सारे कैल्डेराज पाए गए हैं, तो हमको पता है कि वहां भी इस तरह से सरफेस जैसे हमारा है वैसा क्रिएशन वहां भी हुआ है। मैग्मा चैम्बर जो है वो बहुत बड़ा है, एक्सप्लोसिव हाईएस्ट एक्सप्लोजन होता है कैल्डेरा का, राइट। और इसमें एक और चीज कही गई है, फ्लड बेसाल्ट प्रोविंसेस।
जब बेसाल्ट जिसको आप कहते हैं, यानी ओशनिक सरफेस पे जो मटेरियल जमा है, राइट, तो लिक्विड लावा जब निकल के आता है और बहुत दूर तक फ्लड की तरह बहे और वो जम जाए तो क्या क्रिएट करेगा? Flood basalt provinces, thick lava flow से क्रिएट होता है, राइट। तो आप देखेंगे ये इंडिविजुअल फ्लोज जो है वो हंड्रेड्स ऑफ किलोमीटर तक जाता है। और एक बेस्ट एग्जाम्पल हमें लावा प्रोविंस का क्या मिलता है? Deccan trap region, Maharashtra plateau वाला जो एरिया आप देखेंगे, black soil region, cotton soil region in India हम पढ़ते हैं, वो यहीं का बोलते हैं। फिर आता है मिड ओशनिक रिजेस। तो आप देखेंगे अटलांटिक में जो ये एस शेप का रिज है वो आप देखेंगे कि बहुत इंपॉर्टेंट एक चीज है जो बताया गया है कि अगर ये प्लेट और ये इधर मूव कर रहा है तो बीच से लावा निकलती है और ये रिज लाइन एक माउंटेन बहुत लंबा चेन क्रिएट होता है, राइट right. तो आप देखेंगे कि मिड ओशनिक रिजेस जो है वो सत्तर हजार किलोमीटर लॉन्ग है पूरे धरती पे, अगर आप सारे को मिला लें तो, राइट। अब वोल्केनिक लैंडफॉर्म्स में कुछ चीजें तो सरफेस पे दिखती है और जो चीजें सरफेस पे नहीं दिखती, जो सरफेस के अंदर ही है, वो बोलते हैं उनको हम इंट्रूसिव लावा फॉर्म्स, राइट। तो आप देखेंगे कि इसमें कुछ बातें कही गई है कि कूलिंग ऑफ लावा जब होता है तो इग्नियस रॉक बनता है, जिसको आप वोल्केनिक रॉक कहते हैं, और प्लूटोनिक रॉक है कि क्रस्ट के अंदर, सरफेस के अंदर अगर वो कूल हो जाए, ऊपर नहीं निकले तो तो ये प्लूटोनिक रॉक हो गया, जिससे आप इंट्रूसिव फॉर्म्स को पढ़ते हैं। तो आप यहाँ देखेंगे ये डायग्राम बहुत अच्छा दिया गया है यहाँ पे कि ऊपर के सरफेसेस पे तो ये आप दिख रहा है volcanic neck, ash cone, lava plateau, cinder cone, mesa, butte structure है ना, ऐश फ्लोज। लेकिन कुछ चीजें धरती के नीचे भी है, जैसे ये सिल है, ये स्टॉक है, डाइक है, ये जो आप नेक जैसा सरफेस दिख रहा है, ये जो आप दिख रहे हैं ऐसे माउंड जैसा सरफेस, इस तरीके से शील्ड जैसा धरती के नीचे लेयर के, इसको लैकोलिथ कहते हैं। और अगर ये ठीक उल्टा हो जाए तो इसको क्या बोलेंगे? लोपोलिथ बोलेंगे, लैपोलिथ बोलते हैं। और बैथ हो गया, जैसे ये बाथ टब हो गया लावा का, तो इसको बैथोलिथ कहते हैं। एक डायग्राम में कितनी सारी बातें इन्फॉर्म कर दी गई है, तो इसको एक एक करके आप देख सकते हैं कि बैथोलिथ जो होता है वो पूरा मैग्मेटिक मटेरियल का जो पूरा चैम्बर है वो है जो जमा हो गया, राइट। लैकोलिथ की बात अगर हम करते हैं तो ये एक डोम शेप इंट्रूसिव बॉडी है, राइट। ऐसे ही लैपोलिथ जो है वो लैप की तरह है, ऐसे है, राइट। फैकोलिथ, सिल, ये जो फीचर्स हैं आपको सारे के सारे आप देख सकते हैं डायग्राम में दिया गया है, राइट। तो सॉसर का शेप अगर होगा तो इसको लैपोलिथ बोलते हैं, राइट। वेवी फॉर्म्स होता है तो इसको आप देखते हैं सिंक्लाइन एंटीक्लाइन जो है स्ट्रक्चर क्रिएट होता है, राइट। ये सारे के सारे आपको दिखेंगे बैथोलिथ में। ऐसे ही आप यहाँ पे देखिए कि horizontal bodies of the intrusive igneous rock को सिल कहते हैं या शीट कहते हैं, अगर ऐसे जमा हो जाए लेयर के बीच में लावा। और अगर ऐसे नेक के फॉर्म में जमा हो जाए तो इसको क्या बोलते हैं? डाइक्स कहते हैं, अगर आप देखेंगे यहाँ पे, राइट। तो ये जो वॉल लाइक स्ट्रक्चर बन जाता है परपेंडिकुलर टू the ground, इसको डाइक्स कहते हैं। और ऐसे बहुत सारे फीचर हमको अपने डेक्कन प्लेट्यू में ही देखने को मिलता है, ये बहुत अच्छा चीज है, राइट right. तो आप देखेंगे कि यहाँ पे नीचे एक्सरसाइज दिया गया है, क्वेश्चन आंसर दिया गया है, आप चाहें तो इसको अपने मन से मल्टीपल चॉइस क्वेश्चन प्रैक्टिस कर सकते हैं, राइट। ये सारी चीजें इन्फॉर्म्ड है यहाँ पे। तो इन सब बातों से हमने क्या सीखा कि धरती के नीचे का स्ट्रक्चर जो है, क्रस्ट, मेंटल, कोर, उसके सब लेयर्स यानी एस्थेनोस्फीयर, राइट, अपर मेंटल का जो पोर्शन है वो, आउटर कोर कैसा है और उससे रिलेटेड सारे discontinuities, magma, lava, so earthquake, volcanism, waves के टाइप्स, इतनी सारी जो बातें हैं वो सिर्फ एक चैप्टर में समरी की तरह आपको दे दिया गया है, राइट right? लेकिन इसी को अगर आप जब डिटेल में पढ़ने जाते हैं, हर एक टॉपिक को एलैबोरेट करते हैं, तो उसके लिए आपको और हायर लेवल की टेक्स्ट बुक्स पढ़नी चाहिए, समझनी चाहिए। लेकिन एनसीईआरटी के लिए रिवीजन के लिए चैप्टर काफी है और ये बहुत अच्छा इंफॉर्मेशन दिया गया है एक ही जगह पे कंसोलिडेटेड, जो कि आपको हर कॉम्पिटिटिव एग्जाम के लिए मदद करेगा। तो मैं आशा करता हूं कि ये रिविजन आपको अच्छा लगा होगा। कुछ एक्स्ट्रा इन्फॉर्मेशन जो मैंने दिया है उसको जरूर याद से रख लीजिए, वीडियो को बार बार देख सकते हैं आप, रिविजन कर सकते हैं। और जैसा मैंने किया आप लोगों को बताया कि आप प्लीज वीडियो को शेयर जरूर करिए, लाइक जरूर करिए, चैनल को सब्सक्राइब करके रखिए और इस सीरीज को हमें बहुत लोगों तक पहुंचाना है ताकि वो और अच्छे से इसको रिवाइज कर सके, तो उसमें मेरी मदद करिए। So all the best wishes to all the learners, all the aspirants. Enjoy, be safe, take care.